Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में अम्ब्रेला kurti ki cutting और स्टिचिंग करना बताएंगे। तो मैंने 3.5 मीटर का कॉटन फैब्रिक लिया है। पहले हम इसको ओपन करेंगे और फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे। पहले कुर्ती के टॉप पार्ट की cutting करेंगे। इसकी लेंथ 14 इंच है, एक इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे मार्जिन के लिए, वह सिलाई में चला जाएगा। और इसकी विड्थ है 12.5 इंच और फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा है। ये ओपन साइड है और ये इसकी फोल्डेड साइड है। पहले शोल्डर की मार्किंग करेंगे। फोल्डेड साइड से शोल्डर सेवन इंच पर मार्किंग कर लेंगे। आर्म होल भी सेम सेवन इंच पर मार्किंग करेंगे। अब दोनों पॉइंटों को ज्वाइन कर लेंगे और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। अब फिटिंग की मार्किंग करेंगे। जैसे फिटिंग है थर्टी सिक्स इंच तो उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो नाइन इंच आएगा। तो नाइन इंच पर फिटिंग की मार्किंग कर लेंगे। दो इंच पर मार्जिन की मार्किंग करेंगे। अब कमर की मार्किंग करेंगे। कमर है थर्टी टू इंच तो उसको फोर से डिवाइड करेंगे तो एट इंच पर मार्किंग कर लेंगे। दो इंच पर मार्जिन की मार्किंग कर लेंगे। फिटिंग वाली मार्किंग के दोनों पॉइंटों को ज्वाइन कर लेंगे और एक लाइन ड्रॉ करेंगे। अब मार्जिन वाली मार्किंग को भी मिला लेंगे। बैक आर्म होल के लिए 1.5 इंच पर राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। बॉटम साइड से ओपन साइड से हाफ इंच पर मार्किंग करेंगे और हल्की राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। शोल्डर की ओपन साइड से हाफ इंच पर मार्किंग करेंगे। फ्रंट आर्म होल के लिए अंदर की तरफ हाफ इंच पर मार्किंग कर लेंगे। नेक विड्थ थ्री इंच पर मार्किंग करेंगे। बैक नेक की लेंथ 2.5 इंच पर मार्किंग कर लेंगे। पहले एक बॉक्स बना लेंगे और बैक नेक की राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। फ्रंट नेक की बाद में मार्किंग करेंगे। नेक विड्थ और शोल्डर के दोनों पॉइंटों को मिला लेंगे। अम्ब्रेला कुर्ती के टॉप पार्ट की मार्किंग कंप्लीट कर ली है। अब एज it is इसकी cutting कर देंगे। शोल्डर साइड से और बैक आर्म होल से इसकी cutting करेंगे। बाद में फ्रंट नेक की और फ्रंट आर्म होल की cutting कर देंगे। अब बॉटम साइड से इसकी cutting करेंगे जो हाफ इंच पर राउंड शेप में मार्किंग करी थी। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब इसमें से बैक वाले पार्ट को अलग निकाल देंगे और फ्रंट पार्ट को सेंटर से फोल्ड कर लेंगे।
अब फ्रंट आर्म होल की cutting कर देंगे। मार्किंग ऑलरेडी कर रखी है, बस एज it is इसकी cutting कर देंगे। फ्रंट वाले पार्ट को सेंटर से फोल्ड कर लिया। अब इसके नेक की cutting करेंगे। मार्किंग ऑलरेडी कर रखी है, एज it is इसकी cutting कर देंगे। अब इसको ओपन करेंगे। बैक नेक की cutting कर ली है। अब फ्रंट नेक की cutting करेंगे। फ्रंट वाले पार्ट को सेंटर से फोल्ड कर लिया है और फोल्डेड साइड से 4.5 इंच पर मार्किंग कर लेंगे। बॉटम साइड से भी 4.5 इंच पर मार्किंग कर लेंगे। अब दोनों पॉइंटों को मिलाएंगे और एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। जैसे मार्किंग कर रखी है एज it is इसकी cutting कर देंगे। और इस कुर्ती के मैचिंग का मैंने प्लाजो पैंट बनाई है, उसका ये फैब्रिक है, उसमें से उसका डिज़ाइन कुर्ती पर निकालेंगे। बॉटम वाले फैब्रिक को इस तरीके से ट्रायंगल में फोल्ड कर लेंगे और फोल्डेड साइड जो कुर्ती का फैब्रिक कट किया था, हाफ इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा ले लेंगे और इसकी मार्किंग कर लेंगे। इस फैब्रिक के बिल्कुल बराबर मार्किंग करेंगे और एज it is इसकी cutting कर देंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब कुर्ती वाले फैब्रिक को हटा देंगे। अब इस फैब्रिक को सेंटर से फोल्ड करेंगे और सेंटर से इसको कट कर देंगे और यानी टू पार्ट्स में इसको कट कर देंगे इस तरीके से। और दोनों पार्ट में कट करने के बाद वी शेप में इसका डिज़ाइन आएगा और दोनों को जॉइंट लगाएंगे। इस फैब्रिक को मैंने वन इंच एक्स्ट्रा ले लिया है और इसको इस तरीके से दोनों को जॉइंट करेंगे और वी शेप में इसका डिज़ाइन आ जाएगा। इस तरीके से फ्रंट वाले पार्ट को इसमें अटैच कर लेंगे और स्टिच कर लेंगे। अब अम्ब्रेला कुर्ती के बॉटम पार्ट की cutting करेंगे। बचे हुए फैब्रिक को लेंथ की साइड से टू लेयर में फोल्ड कर लेंगे। फैब्रिक को टू लेयर में फोल्ड कर लिया है। इसका एक साइड ओपन साइड और दूसरी साइड फोल्डेड साइड है और इसमें से ये वाला कॉर्नर उठाएंगे और फैब्रिक को ट्रायंगल की शेप में फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे। फैब्रिक को ट्रायंगल की शेप में फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। अब अम्ब्रेला कुर्ती के बॉटम पार्ट के ऊपर टॉप पार्ट सेट कर लेंगे। कुर्ती के बैक वाले पार्ट को सेंटर से फोल्ड कर लिया है और इसके दोनों साइड मार्किंग कर लेंगे। अब टॉप पार्ट को हटा लेंगे। अब इंची टेप की हेल्प से कॉर्नर से मार्किंग तक का मेजरमेंट करेंगे। कॉर्नर पर टेप रखेंगे और मार्किंग तक थर्टीन इंच है तो कॉर्नर पर टेप को फिक्स रखेंगे और थर्टीन इंच पर मार्किंग कर लेंगे। कॉर्नर पर टेप को फिक्स ही रखेंगे और थर्टीन इंच पर मार्किंग करते जाएंगे।
अब सारे पॉइंटों को मिला लेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब अम्ब्रेला कुर्ती के बॉटम पार्ट के लेंथ का मेजरमेंट करेंगे। जैसे अम्ब्रेला कुर्ती की टोटल लेंथ है 42 इंच, 14 इंच का टॉप पार्ट की cutting कर ली है तो 42 इंच में से 14 इंच माइनस करेंगे तो 27 इंच आएगा। एक इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे तो 28 इंच पर बॉटम पार्ट की मार्किंग कर लेंगे। टॉप वाली मार्किंग पर टेप रखते जाएंगे और 28 इंच पर मार्किंग करते जाएंगे। अब सारे पॉइंटों को ज्वाइन करेंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अम्ब्रेला कुर्ती के बॉटम पार्ट की दोनों मार्किंग कर ली है। अब दोनों मार्किंग से एज it is इसकी cutting करेंगे। पहले टॉप मार्किंग से एज it is इसकी cutting कर लेंगे, एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। अब दूसरी मार्किंग से एज it is इसकी cutting करेंगे। अम्ब्रेला कुर्ती के बॉटम पार्ट की cutting कंप्लीट कर ली है। अब इसको ओपन करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर रखा था तो इसमें से अम्ब्रेला कुर्ती के बॉटम पार्ट के फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों की एक साथ cutting कर ली है। अब स्लीव्स की cutting करेंगे। फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लिया है। स्लीव्स की रेडी लेंथ 14 इंच है, एक इंच एक्स्ट्रा ले लेंगे मार्जिन के लिए और विड्थ 9 इंच है। ओपन साइड से 3 इंच पर मार्किंग करेंगे और फोल्डेड साइड से स्लीव्स के आर्म होल की शेप देते हुए मार्किंग कर लेंगे इस तरीके से, और अंदर की तरफ फ्रंट स्लीव्स के लिए हाफ इंच की मार्किंग कर लेंगे। फोल्डेड साइड से बॉटम साइड से 6 इंच पर मार्किंग करेंगे, 2 इंच पर मार्जिन की मार्किंग कर लेंगे। दोनों पॉइंटों को मिलाएंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। स्लीव्स की मार्किंग कंप्लीट कर ली है, एज it is इसकी cutting कर देंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। स्लीव्स के सेंटर में कट लगा देंगे। अब इसको ओपन करेंगे। फ्रंट स्लीव्स के फ्रंट साइड से हाफ इंच की मार्किंग कर ली है, एज it is इसकी cutting कर देंगे। अब फ्रंट नेक को रेडी करेंगे। बॉटम पार्ट की स्ट्रिप को कट कर लिया था। अब दोनों स्ट्रिप को एक दूसरे की राइट साइड फेस करते हुए रखेंगे और इसके ऊपर हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा देंगे। दोनों स्ट्रिप को अटैच कर लिया है। अब इस स्ट्रिप को उल्टी साइड से टर्न कर लेंगे और इसके ऊपर इनर अटैच कर लेंगे। इसके ऊपर इनर फैब्रिक को रखेंगे और इसके चारों तरफ सिलाई लगा देंगे। नेक डिज़ाइन के फैब्रिक पर इनर को अटैच कर लिया है। मैंने जिग जैग की लेस ले लिया है। अब इस लेस को इसके ऊपर रखेंगे दोनों साइड। लेस के डिज़ाइन को इसके ऊपर रख के सिलाई लगा ली है। अब फ्रंट पार्ट के दोनों पार्ट को इसके ऊपर उल्टी साइड से रख देंगे। अब इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। फ्रंट नेक के सारे पार्ट को अटैच कर लिया और जिग जैग की लेस को भी अटैच कर लिया है। अब फ्रंट पार्ट को सेंटर से फोल्ड करेंगे।
और फ्रंट नेक की कटिंग कर देंगे। नेक विड्थ सेम थ्री इंच पर मार्किंग कर लेंगे और फ्रंट नेक की लेंथ फाइव इंच पर मार्किंग करेंगे। पहले दोनों पॉइंटों को मिलाएंगे और एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। एक बॉक्स बना लिया है। अब फ्रंट नेक की राउंड शेप में मार्किंग कर लेंगे। अब एज it is इसकी कटिंग कर लेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक को निकाल देंगे। फ्रंट नेक की कटिंग कर ली है। अब इसके ऊपर और एक की स्ट्रिप को कट कर लेंगे। सेम साइज की स्ट्रिप को कट कर लिया है। अब इस स्ट्रिप को नेक डिज़ाइन के ऊपर रखेंगे और इसके ऊपर हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए सिलाई लगा देंगे। सेम तरीके से बैक नेक की स्ट्रिप को इसके ऊपर रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। दोनों नेक के ऊपर स्ट्रिप को अटैच कर लिया है। अब दोनों नेक डिज़ाइन में छोटे छोटे कट्स लगा देंगे। फ्रंट नेक डिज़ाइन में भी छोटे छोटे कट्स लगाएंगे जिससे नेक ईजिली फोल्ड हो जाएगा फिनिशिंग के साथ। और उसके बाद पहले स्ट्रिप को हाफ इंच फोल्ड करेंगे। उसके बाद एक बार और हाफ इंच फोल्ड कर लेंगे और इस स्ट्रिप को उल्टी साइड फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। बैक नेक की स्ट्रिप को भी सेम फोल्ड करेंगे इसी तरीके से और सिलाई लगा देंगे। फ्रंट नेक और बैक नेक दोनों को रेडी कर लिया। अब दोनों पार्ट को एक दूसरे की राइट साइड फेस करते हुए रखेंगे। शोल्डर को शोल्डर पर मिलाएंगे और सिलाई लगा देंगे। दोनों के शोल्डर को अटैच करके सिलाई लगा दी है। अब स्लीव्स को रेडी करेंगे। मैंने स्ट्रेट स्ट्रिप ले लिया और इसकी विड्थ टू इंच ले ली है। अब स्लीव्स को राइट साइड से रखेंगे। स्लीव्स को उल्टी साइड से रखेंगे। स्लीव्स को उल्टी साइड रख लिया और इसके ऊपर जिग जिग वाली लेस रखेंगे। उसके बाद इस स्ट्रिप को इसके ऊपर रखेंगे, यानी लेस को बीच में रखेंगे। उसके बाद इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। सिलाई लगा दी है। अब इस स्ट्रिप को स्लीव्स की राइट साइड फोल्ड कर लेंगे। पहले हाफ इंच फोल्ड करेंगे, उसके बाद वन इंच फोल्ड कर लेंगे और जिग जिग वाली लेस राइट साइड आ गई है। अब इसके दोनों साइड सिलाई लगा लेंगे। स्ट्रिप को राइट साइड फोल्ड करके सिलाई लगा दी है और इसमें गोटा पट्टी अटैच करेंगे यहाँ पर और सिलाई लगा देंगे। दोनों स्लीव्स के बॉटम साइड स्ट्रिप को अटैच कर लिया है और गोटा पट्टी अटैच करके रेडी कर लिया है। अब अम्ब्रेला कुर्ती के टॉप पार्ट को राइट साइड से रखेंगे। उसके बाद स्लीव्स को इसके ऊपर उल्टी साइड से रखेंगे। दोनों के सेंटर पॉइंट को मिलाएंगे और स्लीव्स के पार्ट को इस तरीके से टर्न करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। सेम तरीके से दूसरी वाले स्लीव्स को भी इसके ऊपर रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। अम्ब्रेला कुर्ती के टॉप पार्ट पर दोनों स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अब अम्ब्रेला कुर्ती के टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच कर लेंगे। दोनों पार्ट को एक दूसरे की राइट साइड फेस करते हुए रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। अम्ब्रेला कुर्ती के टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को अटैच कर लिया है। अब कुर्ती को उल्टी साइड से टर्न कर लिया है और दोनों साइड फिटिंग की सिलाइयाँ लगा ली है।
जो डिज़ाइन स्लीव्स के ऊपर निकालता सेम डिज़ाइन बॉटम साइड निकालेंगे। मैंने 2.5 इंच की स्ट्रेट स्ट्रिप ले ली है और मैंने जिग जिग की लेस ले ली है। अम्ब्रेला कुर्ती को उल्टी साइड से रखेंगे, उसके बाद उसके ऊपर जिग जिग वाली लेस रखेंगे। जिग जिग वाली लेस को बीच में रखेंगे स्ट्रिप के और कुर्ती को और सिलाई लगा देंगे। अब इस स्ट्रिप को राइट साइड टर्न करेंगे, उसके बाद हाफ इंच फोल्ड कर लेंगे। चारों तरफ से इसी तरीके से फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा देंगे। बॉटम साइड में स्ट्रिप को फोल्ड करके सिलाई लगा दी है और मैंने गोल्डन कलर का गोटा पट्टी लिया है। अब इसके ऊपर अटैच करेंगे और सिलाई लगा देंगे। गोटा पट्टी को भी अम्ब्रेला कुर्ती के बॉटम साइड में अटैच कर दिया है और अम्ब्रेला कुर्ती के फ्रंट नेक डिज़ाइन में बटन अटैच कर दिए हैं और फ्रंट नेक को रेडी कर लिया है और फाइनली अम्ब्रेला कुर्ती बनके रेडी हो गई है। फ्रेंड्स, इसी तरीके से आप किसी भी साइज़ के अम्ब्रेला कुर्ती की कटिंग और स्टिचिंग कर सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। और अगर आपको कहीं पर भी कोई भी डाउट है तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। मेरी वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए थैंक यू सो मच।